नमस्ते Chikitsa aur Swasthya कार्यक्रम के और एगो कड़ी में आप सभी दर्शक लोग के बहुत बहुत स्वागत करत हैं जा। जी हाँ, साल के अंतिम महीना में हैं जा यानी दिसंबर में और ई एगो समारोह के महीना बन जाला काहे के साल के ई अंतिम समय के दौरान हमनी नया साल के स्वागत करे के अ, प्रयत्न में लग जाएला जा और यही खातिर घर पर या फिर नौकरी स्थल पर तरह तरह के अ, खान पान के जोन पार्टी बाटे ओकर आयोजन भी होवेला। लेकिन ऐसन में स्वास्थ्य पर कैसे चाहेला हमनी के विशेष रूप से ध्यान दे के यही खातिर हर बरिस स्वास्थ्य मंत्रालय के तरफ से न्यूट्रिशनिस्ट लोग आवेलन जा ई Chikitsa aur Swasthya कार्यक्रम में वो लोग जानकारी देवेलन सा और टिप्स भी देवेलन सा कि कैसे हमनी के सकब जा एगो स्वस्थ माहौल में एगो स्वस्थ जीवन खातिर अपन ई पार्टी में भी भाग ली। त आज हमनी के संगे हवन एगो सीनियर न्यूट्रिशनिस्ट श्रीमती वृंदा पातपोर दौलत जी।
नमस्कार उमा जी।
नमस्ते। जैसे आप ब्रिनो चौंग अस्पताल में कार्यरत हवा त आपके बहुत बहुत स्वागत करत हैं जा।
जी। धन्यवाद।
हम्म, जैसे हम बोले कि ई दिसंबर के जोन महीना ह ई समारोह अ, के माहौल से भरपूर रहेला। त आप बोलिया कि ऐसन में अ, कौन प्रायोरिटी ह ताकि हमनी सकब जा ठीक से ई सब से गुजरे।
त अ, जैसे जानते हैं कि हम दिसंबर महीने में हैं, तो अभी सब लोग फेस्टिव मूड में हैं।
हम्म,
पर यहाँ पर मैं सोचती हूँ कि हमारा जो प्रायोरिटी होना चाहिए, सबसे पहला जो आवेला हमर सेहत पर आवेला।
हम्म,
तो सेहत पर ध्यान दे के और कैसे हम हमारा सेहत अच्छा रही तो उस पर इसके लिए हमें एक स्वस्थ जीवन शैली अपनाना चाहिए। जैसे होता है पौष्टिक आहार। अभी दिसंबर का महीना बहुत इनविटेशन होता है, पार्टीज़ होता है, बफेट होता है। तो यहाँ पर हमें ध्यान देना चाहिए कि हमारा जो भोजन में है उसमें ज़्यादा फल और सब्ज़ी होना चाहिए, यानी पौष्टिक आहार। और इसके साथ सही हाइड्रेशन, क्योंकि दिसंबर का महीना उसका मतलब है समर का सीज़न, तो गर्मी बहुत है, तो इसीलिए डिहाइड्रेशन से बचने के लिए सही हाइड्रेशन, खूब पानी पीना चाहिए। जैसे डब्ल्यू एच ओ के अनुसार कम से कम दो लीटर्स पानी एक दिन में। और उसके साथ आप हाइड्रेशन, गुड हाइड्रेशन के लिए अनस्वीटेंड ड्रिंक्स भी ले सकते हैं, जैसे दिलो कोको होता है, आप अ, घर पे जूस, फ्रेश जूस बना सकते हैं। तो ये सब इम्पोर्टेंट है और उसके साथ चाहिए आपका जो शारीरिक कसरत, तो एक्सरसाइज़ को मेंटेन करना है।
हम्म हम्म।
हम जानते हैं कि अभी बहुत शॉपिंग है, तैयारी है, पर जो आप अ, पूरा साल आप एक्सरसाइज़ करते हैं, तो दिसंबर के महीने में ये एक्सरसाइज़ आपको बहुत हेल्प करेगा।
हम्म।
कैसे? क्योंकि आपका जो वेट है अ, आपका जो भोजन है, आपका मेन्यूज़ है, आप इनविटेशंस हैं, तो इसीलिए हेल्दी वेट मेंटेन करने के लिए एक्सरसाइज़ बहुत आवश्यक है।
हम्म, यानी अ, समारोह भी बा लेकिन स्वास्थ्य जोन बाते जिसे आप ही बोला कि वो पहला स्थान पर चाहेला रखे के हाँ लेकिन आपसे अ, ये पूछब कि बहुत से लोग जोन हवन जा अ, खासकर एनसीडी के मरीज लोग हवन जा त उ लोग खातिर जैसे उ लोग खिदमत भी करें स उ लोग खातिर कौन कौन सावधानी चाहेला बरते के ई अ, महीना में?
जी। रखे के, जी। तो जो अ, बीमारियाँ होता है अ, जाबेत, हाइपरटेंशन, मालाड लेके ये सब लाने और क्रिसमस नहीं जानते हैं।
हम्म।
तो इसीलिए अ, ख़ास मैसेज है अ, हमारे जो जो लोग मेडिकल ट्रीटमेंट करते हैं, दवाई लेते हैं, तो उसको उस अपने ध्यान पर बहुत ध्या- अपने स्वास्थ्य पर बहुत ध्यान देना चाहिए क्योंकि यहाँ पर ईज़िली देखते हैं अ, दवाई नहीं लेते हैं, ज़्यादा एक्सेस हो जाते हैं भोजन में, ड्रिंक्स में ज़्यादा एक्सेस।
हम्म
तो क्या होता है जब वही पेशेंट जनवरी में ट्रीटमेंट के लिए आते हैं, हम देखते हैं कि ब्लड रिज़ल्ट अच्छा नहीं है।
हम्म।
तो इसीलिए आप एन्जॉय कीजिए फैमिली के साथ, आप आनंद लें अ, पर ध्यान देना चाहिए आप कौन मात्रा में खा रहे हैं और क्वालिटी जैसे बोलते हैं क्वालिटी और क्वांटिटी पर ध्यान देना चाहिए।
हम्म।
और उसके साथ-साथ जैसे इम्पोर्टेंट है, मैंने बोली सही हाइड्रेशन इम्पोर्टेंट है, आपका जो आहार है पौष्टिक होना चाहिए, एक्सरसाइज़ मेंटेन करना चाहिए और उसके साथ जो दवाई आपको अपने डॉक्टर ने दिया है, उसको आपको अ, समय अनुसार इ- लेना चाहिए।
हम्म, यानी स्किप नहीं चाहेला करे के।
स- नहीं, क्योंकि देखते हैं कि हम पेशेंट्स बोलते हैं मैंने अ, वन अ, एक सप्ताह दवाई नहीं लिया, तो आपका जो अगर अ, उदाहरण मधुमेह का पेशेंट है, तो उसका तो डायबिटीज़ अनकंट्रोल हो जाएगा और उसके साथ जनवरी में बहुत कॉम्प्लिकेशंस हो सकता है।
हम्म हम्म।
तो धीरे-धीरे ये सब करने से जैसे आप आपने स्वस्थ जीवन शैली मेंटेन किया, अपने आप अ, एक पार्टी में गए पर अपने भोजन पर, अपने पोषण साइज़ पर, मील के साइज़ पोषण पर ध्यान दिया, तो ये थोड़ा-थोड़ा जो आप ध्यान देंगे तो आपकी सेहत के लिए ही अच्छा होगा।
हम्म। हम्म और ई देखिया जा कि बहुत बाहर भी जंक फूड रहेला, ढेर कोई अ, आकर्षित होवे स एकर से उ लोग सोचे स कि चलो पार्टी होवता समारोह के माहौल बाटे त थोड़ा सन चाहेला चख लेके लेकिन अ, एकर पर कौन चीज बोलबा?
तो जंक फूड जो है जैसे आपने अ, बोला आकर्षित बहुत लोग आकर्षित हैं, बच्चों, बुज़ुर्ग सब लोग।
हम्म हम्म।
तो दिसंबर का महीना जो होता है अ, पार्टीज़ के साथ और शॉपिंग के साथ हमने मैं सोचती हूँ कि जो जंक फूड का जो अ, अ, फ्रीक्वेंसी होता है वो ज़्यादा हो जाता है।
हम्म।
जैसे शॉपिंग कर रहे हैं फैमिली तो घर में नहीं होममेड फूड्स नहीं बनाते बोल अ, तो एक दिन भर शॉपिंग के लिए जाएंगे, बाहर खाएंगे और फिर आप रात को पार्टी में। तो यहाँ पर एक स्पेशल मैसेज है, आपको पता है कि आप रात को एक पार्टी में जाना है, तो आपका जो सुबह का नाश्ता है, दिन का भोजन है, आप एक अ, जैसे ध्यान दे के थोड़ा वक्त निकाल के आप घर में प्रिपेयर कीजिए, क्योंकि ये बहुत इम्पोर्टेंट है।
हम्म।
क्योंकि वो जंक फूड्स जो होता है उसमें कोई न्यूट्रिएंट्स नहीं है, उसमें पौष्टिक अ, जैसे पौष्टिक नहीं होता है, उसमें चीनी की मात्रा, नमक की मात्रा और फैट्स जो है ज़्यादा होता है और वो भी अनहेल्दी फैट्स, उसमें गुड फैट्स नहीं होता है।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसीलिए और उसके साथ साथ अ, जो जंक फूड्स कभी कभी सड़क पर बेचते हैं ये सब, उसका हाइजीन भी देखना चाहिए, क्योंकि उसके साथ अ, जो बहुत अ, देखते हैं दिसंबर में इंटॉक्सिकेशन होता है alimentaire, क्योंकि जो फूड्स हैं एक्सपोज होता है गर्मी से, उसके साथ जो डस्ट है, तो ये सब पर ध्यान देना चाहिए।
हम्म।
आप जैसे आपको पता है आपका जो प्लानिंग होना, जैसे लंच का अब कोलीग्स के साथ लंच में जाना है, तो आपका जो सुबह का नाश्ता है आप पौष्टिक कीजिए, हेल्दी कीजिए। जैसे अ, सबसे बेस्ट है आप हेल्दी जैसे होल ग्रेन सीरियल्स के साथ ओट्स हैं, जो गाले दुबले हैं, उसके साथ आप स्किम मिल्क, जुले क्रीमे और फ्रूट्स के साथ एक हेल्दी ब्रेकफास्ट कीजिए और ये हेल्दी ब्रेकफास्ट आपको जो दिन ब दिन होता है, हम ग्रियोताज होता है, ये सब बिंज ईटिंग में न करने से मदद करता है।
हम्म। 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 यानी एगो आदमी अगर जाता बाहर ओकरा खाए के बाटे कहूँ ओकरा इनविटेशन मिलल बाटे लेकिन ई फजीरे फजीरे के जोन ब्रेकफास्ट बाटे ओकरा चाहेला पौष्टिक लेके ही निकले के अ, हइये समझावे खोजत हवा।
हम्म। जी। हाँ, तो हाँ, क्योंकि हमारा जो तीन भोजन होता है, तीनों को पौष्टिक होना चाहिए, पर हमारा जो सबसे अ, ज़रूरी इम्पोर्टेंट मील जो है ऑफ द डे वो है हमारा जो सुबह का नाश्ता है।
हम्म। हम्म।
तो सुबह का नाश्ता हमने होल हाई फाइबर ब्रेकफास्ट लिया तो ये मदद करेगा, क्योंकि हमें पता है पार्टीज़ में थोड़ा एक्सेस हो सकता है, तो यहाँ पर हमने जो फाइबर आहार लिया है तो ये हमारा जो शरीर में स्वस्थ रखने के लिए मदद करेगा।
हम्म। हम्म, लेकिन कुछ लोग जोन हवन से जैसे विशेष जैसे सा डाइटिंग करत हवन सा त उ लोग अ, कैसे अ, एकर से सकें सा बची?
हाँ, ये भी है कि कुछ लोग सोचते हैं ना नवंबर दिसंबर का महीना के लिए अ, पार्टी में जाने के लिए तैयारी उसके अ, प्रिपरेशन में वो बोलते हैं रेजिम ड्रास्टिक करते हैं।
हम्म।
कई लोग मील्स भी स्किप करते हैं, सोचते हैं कि मैं अ, रात को पार्टी में जाऊंगी तो एक दिन नहीं खाऊंगी अ, इन्फ्यूजन्स लूँगी, तो ये सबसे गलत बात है।
हम्म
क्योंकि अगर हम सोचते हैं कि मील्स न लेने से, एक मील न लेने से हमारा जो वेट है मेंटेन होगा, तो ये गलत है। क्योंकि जब हम मील्स नहीं लेते, स्किप करते हैं, जैसे बोलते हैं ले पर नहीं खाइब त का होएला, हमारा जो से वो है वो इंस्ट्रक्शन दे देवेला कि लागरे स्टोके करके, और इससे लेवेस होएला कि हमारा जो वेट है वो ज़्यादा होता है।
हम्म।
तो इसीलिए कोई भी मील्स जो हैं ले पर खाए के, समय पर खाए के, ये बहुत आवश्यक है। और उसके साथ साथ जो है, जो आपने देखा कि मार्केट में होता है कि ये ये पीने से वेट कम होगा, तो ये इन्फ्यूजन्स ये सब लेने से पहले खूब देखना चाहिए ये क्या है, और एक्सेस नहीं लेना चाहिए।
हम्म
उसके साथ भी रेजिम ड्रास्टिक जो बोलते हैं कि अ, सिर्फ लिक्विड डाइट करेंगे, ये सब रेजिम ड्रास्टिक जो बोलते हैं, रेजिम माजिक, ये सब गलत बात है, क्योंकि उससे बहुत कॉम्प्लिकेशन होएला।
हम्म। हम्म, अ, यानी आप लोग के परेला बहुत सामना करे के जोन ऐसन ऐसन व्यक्ति लोग इ तरह के निर्णय लेवेलन सा आप लोग के आगे जब आवेलन सा त अ, संख्या बढ़ जाला।
हाँ, क्योंकि जैसे अगर अ, ख़ास पर अगर ये एक पेशेंट है जो अ, दवाई लेता है, तो उस पर अ, अगर मेडिकेशन लेंगे बिना भोजन के साथ तो डेफ़िनेटली गैस्ट्रिक प्रॉब्लम हो सकता है।
हम्म।
तो इसीलिए हम अ, जो पेशेंट होता है हम औकादरे करते हैं, सिखाते हैं कि कैसे एक हेल्दी डाइट प्लान स्वीव करे के, कैसे मेंटेन करे के, ये सब हम सलाह देते हैं।
बिल्कुल हाँ। तो आप अ, जैसे एगो न्यूट्रिशनिस्ट हवा त आप कौन चीज बोलबा एगो आदमी जब अभी ई दौरान वो मगन में बाते खुशी के अ, अपन जोन कैसे बोला, ओकर भावना जोन बाते वो प्रकट करे खोजता अपन परिवार लोग के संगे अपन दोस्त लोग के संगे त उ जोन तैयारी करेला ई तैयारी में जोन बाते कौन चीज वो स्वस्थ सकी तैयार करे।
जी। उहुँ। तो जो अ, फेस्टिव मेन्यूज़ होता है, देखते हैं खास पर बहुत फीचर होता है, वारिएटे होता है, तो यहाँ पर भी हम थोड़ा ध्यान दे सकते हैं।
हम्म हम्म
जैसे सबसे इम्पोर्टेंट जो है तो सेहत है। तो यहाँ पर जैसे फेस्टिव मेन्यू होता है, सबसे पहला आता है पकाने की तरीके। तो हम जैसे हेल्दी कुकिंग टेक्निक अपना सकते हैं।
हम्म
अभी तो घर में बहुत लोग के पास एयर फ्रायर हैं, तरह तरह माइक्रोवेव हैं, ओवन है।
हम्म
तो आप जैसे तले हुए चीज़ें जो फ्राइंग का टेक्निक है उसे कम करें और ज़्यादा तक आप बेक कर सकते हैं।
हम्म।
तो सबसे पहला जो मेन्यू जो में होता है वो है स्टार्टर्स। तो जैसे बोलते हैं मॉरिशस में गाजा, तो यहाँ पर हम देखते हैं सबको फ्राइड करते हैं। तो यहाँ पर आप सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे हाफ मून है, समोसा है, वो बेक कर सकते हैं। और जो आपका जो वैरायटी है टेबल पर आपको स्टार्टर्स प्रेजेंट करना, तो अगर आप फ्रूट्स सलाद्स के साथ प्रेजेंट करेंगे, उसमें टेक्सचर भी ज़्यादा आएगा, कलरफुल भी होगा और टेस्टी भी होगा और सेहत के लिए भी ये ठीक।
हम्म।
और और उदाहरण है जैसे होता है स्टार्टर्स डिमसम, स्टीम स्टीम ये भी आप अपने मेन्यू में इंक्लूड कर सकते हैं।
हम्म।
और मेन डिश में आप जब पकाते समय आप तेल की मात्रा, नमक की मात्रा आप पर ध्यान देना चाहिए।
हम्म।
और यहाँ पर आप हेल्दी जैसे बोलते हैं हेल्दी फैट्स जैसे सनफ्लावर ऑयल होता है, ऑलिव ऑयल होता है, कैनोला या या सोया ऑयल, उसको यूज़ करें। आपको अपने मील पकाते समय ये सब तेल toujours modération में से भी करना चाहिए, पर हेल्दी फैट्स यूज़ करें तो ये अच्छा है।
हम्म।
और यहाँ पर भी अगर आपको चिकन पकाना है, फ़िश में वो आप ग्रिल कर सकते हैं।
हम्म।
तो ये धीरे धीरे ये टेक्निक जैसे जिस थोड़ा थोड़ा सौजमो करने से क्या होएला, आपका जो मेन्यू है एगो बैलेंस हो जाला कि ये इतना इसमें इतना तेल की मात्रा या फैट्स या नमक ज़्यादा नहीं है।
हम्म अ, और ई आदमी लोग भी एगो जैसे एगो नवा चीज़ के भी अ, कैसे वजह <laughs> ओकर स्वाद लेवे जात हवन जा।
हाँ, तो अ, अगर टेबल पर आप बुफेट में हैं तो अभी बुफे बुफे हुए हैं, आपको टेस्ट करना है तो यहाँ पर अ, जो होता है जो स्नैक्स होता है सबसे पहले हम अ, लेते हैं, वो सॉल्टी भी होता है देखते हैं और उसके साथ हम जो सर्व करते हैं वो सॉसेस जो हैं, चिली सॉस, केचप या अ, गहरा जो हम सोया सॉस ये सब डालते हैं।
हम्म हम्म।
तो यहाँ पर अ, कर सकते हैं कि जो उसमें जब सॉल्टी होता है तो प्यास ज़्यादा लगता है, तो प्यास लगने से हमें हमें ज़्यादा तक देखते हैं कि पानी नहीं लेंगे तो जूस या फिज़ी ड्रिंक्स लेंगे।
हम्म।
तो यहाँ पर मेंटेन या यहाँ पर मॉडरेशन कंट्रोल होना चाहिए, विल पावर होना चाहिए कि हम पोर्शन साइज़, ये पोर्शन साइज़ पर ध्यान देना चाहिए कि हम कितना खा रहे हैं, ये इम्पोर्टेंट है।
हम्म। बिल्कुल। हाँ। और ई जैसे अभी हाल में आपके संगे एगो प्रोग्राम हो रहल अ, जोन आटा बाटे पोचिफिए एकर पर थोड़ा सन आप बात करी रहला।
जी। हम्म।
त ई अ, अभी जैसे ई समारोह के अ, जब माहौल बाटे एकर में एकर इस्तेमाल अगर व्यक्ति ज़्यादा करी त ओकर खातिर अच्छा रही?
हम्म। तो ये जो आ, आटा है फोर्टिफाइड आटा, दोनों फारिन को फोर्टिफाइड किया गया है, ला फारिन ब्लॉ और माहो।
हम्म। हम्म।
अगर आप अपने भोजन में इस्तेमाल करेंगे अपने मील प्लानिंग में, तो ये आपका जो मील है, मील क्वालिटी को एनहेंस करेगा, क्योंकि उसमें जो दो विटामिन्स, दो मिनरल्स मिलाया गया है, आपके लिए आपका जो इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो विटामिन्स जो है वो है बी बी नौ, बी दूस और ज़िंक और आयरन को मिला गया है।
हम्म।
तो आप ये आटा सेवी करने से जो लापारोंस हैं पकाने के तरीके और टेस्ट में कोई बदलाव नहीं है। तो आप आवश्यक ये आटा यूज़ करें, आपका जो मेन्यूज़ है उसमें इस्तेमाल इंक्लूड कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। और ये जैसे कैसे हो जा अ, पिए के जहाँ बात आवेला त तरह तरह के ड्रिंक्स रहेला।
जी।
हाँ, तो ऐसन में आदमी ज़्यादा से ज़्यादा कंज्यूम करे खोजेलन सा। हाँ, जैसे आप शुरू से बोलत हवा कि पानी ज़्यादा से ज़्यादा चाहे लेके या फिर कोकोनट के पानी, तो आप ऐसन में कौन चीज़ बोलबा खासकर आदमी जोन हवन सा उ लोग अपन ई अ, दौरान खोजेलन सा कुछ न कुछ लेके।
हाँ, तो लेके तो यहाँ पर भी अगर आ, आपके घर में रिलेटिव आएंगे, डिस्प्ले टेबल पर ड्रिंक्स हैं, तो यहाँ पर यहाँ पर भी बैलेंस हो सकता है। आप अदर जैसे स्वीटन ड्रिंक्स, फ्रूट जूस के साथ पानी रखना चाहिए, उसके साथ हर्बल इन्फ्यूजन्स हैं, लेमोनाद है, सिट्रोनाद है और ग्रीन टी भी डाल सकते हैं।
हम्म।
तो डिफरेंट ड्रिंक्स होने से यहाँ पर जैसे जैसे अगर कोई रिलेटिव को डायबिटीज़ है तो उसे जो सॉफ्ट ड्रिंक्स हैं, स्वीट एंड ड्रिंक्स बिल्कुल नहीं लेना चाहिए। तो यहाँ पर इन्फ्यूजन ले सकते हैं, डेलोको को भी जो काफ़ी पौष्टिक है ये ले सकते हैं।
हम्म।
तो वैरायटी रखने से आपका भी जो शुआ होता है बैलेंस हो सकता है, तुझो अपने विल पावर से।
हम्म। हम्म और ई जहाँ लेक नॉन वेज लोग के सवाल बाटे ई एगो अ, कैसे हो जा अ, बहुत से लोग जोन हवन जा उ लोग मांस मछली एकर पर विशेष रूप से अगर ध्यान देवन जा त एकर पर भी चाहेला कुछ नियंत्रण रखे के।
तो सबसे पहला जो अ, भोजन होता है, अगर यहाँ पर मच्छी अ, चिकन होता है, जैसे लाल मांस होता है, फुइडेमिया होता है, अगर कोई को एलर्जी होता है, इजीली एलर्जीज होता है, तो यहाँ पर जो मिक्स प्रोटीन मिलाया गया है, अंडा है, योगर्ट है, यहाँ पर फ़िश है, तो उस पर ध्यान देना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म
और उसके साथ साथ देखते हैं कि दिसंबर में, जनवरी में ज़्यादा कंजम्पशन जो होता है, कंजम्पशन viande rouge जैसे बोलते हैं, ज़्यादा हो जाता है।
हम्म। हम्म
तो यहाँ पर ध्यान देना चाहिए क्योंकि जैसे जानते हैं ला viande rouge ये डायरेक्टली लिए होता है जो मालाजी कार्डियोवास्कुलर से और WHO के अनुसार ये कैंसर कोलोरेक्टल भी कोजे करेला।
हम्म। हम्म हम्म।
तो इसीलिए जो viande rouge के आप लेते हैं, आपका जो कंजम्पशन उस पर मोडरेशन सही तरीके से लेना चाहिए क्योंकि जो ला viande rouge होता है, जब हम उसे ग्रिये करते हैं, बारबेक्यू, जैसे बारबेक्यू बहुत फेमस है, बहुत लोग पसंद करते हैं, तो यहाँ पर ये एगो टॉक्सिन प्रोड्यूस करेला जो कैंसरोजन है।
हम्म। हम्म।
तो इसीलिए स्वास्थ्य मंत्रालय की सलाह है, अगर viande rouge लेते हैं तो आप पकाने के तरीके सौंसे कर सकते हैं, लासोस में पकाए के, क्योंकि ये जो बारबेक्यू ग्रियाद है ये काफ़ी सावधानी लेना चाहिए, काफ़ी डेंजरस है।
हम्म हम्म, हानिकारक हैं।
जी।
हम्म। तो आप हमनी के बोलिए कि हैजा पर अगर कुछ और टिप्स सकबा दे अ, ई दिशा में जैसे ढेर कोई नॉन वेज होत सा वो लोग नहीं जानत होन सा कि कैसे अपन मिनी के बैलेंस करी।
उहुँ।
हाँ तो कौन चीज सकें सा ऐसन ठीक से दे ताकि वो लोग के स्वास्थ्य पर बुरा असर नहीं पड़ी।
तो viande rouge के अलावा आप जो अ, कैसे बोलते हैं व्हाइट फ्लेश चिकन है, फिश है, ये मेन्यू में इंक्लूड कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
उसके साथ-साथ हैं जो तेवकन है, पनीर है, क्योंकि अब अगर प्रोटीन का अ, ऑप्शंस देख रहे हैं, पल्सेस भी हैं, जैसे पल्सेस की सलाद आप लॉन्ट्रे में इंक्लूड कर सकते हैं।
हम्म।
जैसे haricots rouges को आप अनाना के साथ, क्यूकम्बर के साथ सलाद करके डिस्प्ले कर सकते हैं। तो ये तरह-तरह आप viande rouge तरह-तरह अ, अदर ऑप्शन से सौंजे कर सकते हैं और fruits de mer भी है।
हम्म। हम्म
पर यहाँ पर fruits de mer पर थोड़ा ध्यान क्योंकि fruits de mer एक्से पर कोलेस्टेरॉल भी कोज़े करेला।
हम्म।
तो इसीलिए थोड़ा जो पोषण है यहाँ पर भी ध्यान दे के और पकाने के तरीके पर भी ध्यान दे के।
हम्म। हम्म, और ये खासकर आपसे ये, ये सवाल करब जैसे शुरू में अ, आप बोला कि जो मरीज लोग हवन जा एनसीडी के मरीज लोग विशेषकर जो जाबिचिक लोग हवन सा त हैजा परी अगर उ लोग खातिर कुछ विशेष आप बोली खोजबा।
उहुँ। तो अ, यहाँ पर जैसे अ, इम्पोर्टेंट है आपका जो सही लाइफ़स्टाइल जो है, सही हाइड्रेशन, सही अ, आहार ये सब पौष्टिक आहार, मेडिकेशन और यहाँ पर देखते हैं कि समारोह के दौरान जो अल्कोहलिक ड्रिंक्स हैं, तो ले ये सब लेने के लिए आप दवाई नहीं लेते हैं या भोजन के बाद, पार्टी के बाद आप अपने आप अपने दवाई की पोर्शन चेंज करते हैं।
हम्म। हम्म
ज़्यादा लेते हैं क्योंकि अ, सोचते हैं कि ज़्यादा लेने से मेरा डायबिटीज़ कंट्रोल होगा या कम लेंगे।
हम्म।
तो ये बहुत गलत बात है क्योंकि ये आप जो दवाई आप अपने आप डोज़ेज अ, एडजस्ट करेंगे तो आपके लिए बहुत हानिकारक हो सकता है।
हम्म।
तो इसीलिए आपको जो दवाई है डॉक्टर अनुसार प्रिस्क्रिप्शन ये आवश्यक है लेने के लिए।
हम्म।
और यहाँ पर भी आप पेशेंट्स के लिए ये इम्पोर्टेंट है कि आपका जो मेंटेन करना चाहिए एक्सरसाइज़।
हम्म।
अगर आफ्टरनून में नहीं कर सकते तो मॉर्निंग आप अपने एक्सरसाइज़ को मेंटेन रखना चाहिए।
हम्म, यानी ई जौन कसरत बाटे एक्सरसाइज ई अत्यंत ज़रूरी बाटे लेकिन कुछ लोग हवन जा कि बहुत ज़्यादा खा लेवे सा सोचे सा सकें सा खाई अ, उ लोग के बीमारी बाटे खाई सकें सा फिर ओकर बाद थोड़ा सन या फिर बहुत कम एक्सरसाइज करत हवन जा तो उ लोग खातिर आप कौन सी बोलबा?
जी।
तो ये नहीं बोल सकती कि आप कितना जा चाहते हैं खाइए और एक्सरसाइज़ कीजिए। तो यहाँ पर वह एक इक्वेशन है चाहे बैलेंस होना चाहिए।
हम्म।
आपका जो खाना पर भी ध्यान देना चाहिए और अपने कसरत पर भी आप मेंटेन करना चाहिए।
हम्म।
और कसरत जो अ, का वक़्त है अगर 30 मिनट्स आप 45 मिनट्स भी कर सकते हैं तो ये और ज़्यादा अच्छा है।
हम्म।
और कसरत जो है आप लामोश कर सकते हैं, जॉगिंग या घर में योगा कर सकते हैं। तो जैसे कोई एचएमओ कर सकते हैं, डांसिंग भी है।
हम्म।
तो जैसे आपको वक़्त मिले तो ये जो कसरत के साथ जो हेल्दी अ, लाइफ़स्टाइल है, आप जो अल्कोहल भी है, सिगरेट है, ये सब दूर रहना चाहिए। और अगर अल्कोहल लेते हैं तो यहाँ पर भी मॉडरेशन से लेना चाहिए, ध्यान दे के।
हम्म। हम्म हजा पर सामान्य आदमी लोग के बारे में बात करिए लेकिन जोन लइका लोग हवन जा खासकर उ लोग त ज़्यादा खुश रहेलन सा जब इ तरह के अ, समारोह रहेला सब कोई मिलत हवन जा उ लोग तरह तरह के तैयारी देखेलन जा उ लोग खातिर कोनो खास चीज़ बोले खोजबा?
जी। तो बच्चों के लिए मैं सोचती हूँ सब बच्चों एन्जॉय करेंगे, पर बच्चों को सिखाना चाहिए कि पोर्शन साइज़ कितना लेना चाहिए।
हम्म।
अगर अ, सॉफ्ट ड्रिंक्स देखते हैं तो जितना आपको अ, 1 कप 2 कप नहीं, वो बच्चों को सिखाना चाहिए कि ये क्वांटिटी आप कम कीजिए। आप जैसे ये थोड़ा पोर्शन साइज़ लेना चाहिए, कौन ज़्यादा अगर आप कुछ स्नैक्स ले रहे हैं तो उसके साथ कुछ सलाद, फ्रूट्स लेना चाहिए। तो यहाँ पर भी कम जैसे बोलते हैं अ, घर में फैमिली के साथ ये सिखाना चाहिए, मेंटेन करना चाहिए क्योंकि जनवरी जब आता है तो सबके लिए हम यही आवश्यक है कि हम हमारा सेहत ठीक है, वेट ज़्यादा वेट में चेंज नहीं होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
अगर डायबिटीज़ का पेशेंट है कि डीएम कंट्रोल होना चाहिए, तो ये सब आवश्यक है।
हम्म और ये कार्यक्रम के अंत तक पहुंच गए हैं जा अगर कोनो खास संदेश आप देवे खोजबा
तो स्वास्थ्य मंत्रालय को हमारा आशा है कि जो हमने सलाह दी है आप उस पर अमल करेंगे।
हम्म।
और जो सबसे इम्पोर्टेंट है तो वो फिर से बोलती हूँ वो हमारा सेहत है।
हम्म।
तो हमें आशा है कि आप जब नई साल आएगा तो नई साल के साथ हम बोलते हैं कि हमारा जो सेहत भी अच्छा होगा और ये जो रेज़ोल्यूशन will power रखना चाहिए।
हम्म।
तो स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से सबको हैप्पी और हेल्दी न्यू ईयर।
हाँ, तो आपके बहुत बहुत धन्यवाद देवब। और इस संगे संगे हमने आप लोग के पूरा टीम के, खासकर स्वास्थ्य मंत्रालय के पूरा टीम जोन चौबीसों घंटा कार्यरत रहेला ताकि आदमी लोग के स्वास्थ्य जोन बाते ठीक रही। आप सब कोई के बहुत बहुत शुभकामना देवत हैं जा ई अ, नवा साल जोन आवता और यही उम्मीद रखत हैं जा कि बेहतर से बेहतर सेवा जोन बातें उपलब्ध होई।
धन्यवाद उमा जी।
हम्म।
जहाँ Chikitsa aur Swasthya प्रोग्राम में जैसे आज हमने के बात किया जा कि कौन तरह से आप लोग अपन सेहत के ध्यान रखते हुए सालांत के समारोह के पार्टी में सकबजा भाग ले। तो हमने यही उम्मीद रखत हैं जा कि आज के प्रोग्राम में जोन जोन सलाह देवल गल उस सब पर विशेष रूप से आप लोग ध्यान देवजा। और खासकर जैसे कि हमने के आज बतावल गल कि आप लोग के चाहेला कसरत करे के पार्टी करा, लेकिन कसरत ज़रूरी बाते। त यही उम्मीद रखत हैं जा कि आप लोग स्वस्थ रहते हुए समारोह में भाग लेबा जा। त Chikitsa aur Swasthya कार्यक्रम के ई करी के हइजे परी हमने के विराम देवब जा और एगो प्रोग्राम के संगे आप लोग से भेंट करब जा। अभी खातिर हमनी के और हमनी के पूरा प्रसारण टीम के आज्ञा देवा जा। नमस्ते।